ओके, सेकेंड वीडियो में हमने एक्सिसाइज डी सॉल की, अभी हम एक्सिसाइज ई सॉल करेंगे, या है वो, now write about yourself, अभी आपको अपने बारे में लिखना है, ठीके, पहले तो ये क्या लिखना है, वो सब देख लेते हैं, फिर answers हम बाद में फिल करते हैं, ठीके, my name is dash, या dash, आपकी ममी का नाम लिखना है, my father's name is dash, यहाँ पे आपकी, आपके पापा का नाम लिखना है, I live in, आप कहाँ पे रहते हो, वो लिखना है, the name of my school is, फिर हमारी school का नाम लिखना है, and last name, the name of my class teacher is, और आपकी class teacher का नाम लिखना है, ठीके, चलो, अभी हम स्टार्ट करते हैं exercise E, आपको पता चला ना क्या लिखना है, अगर आपको आ गया है, तो आप खुद से लिखो, ठीके, बाद में वीडियो चेक करना, क्या लिखा है, बढ़ना हम पहले solve करते हैं, फिर आप homework कर लेना, ठीके, my name is, हमने क्या बला था, हमारा नाम या किसी का भी नाम, capital letter से स्टार्ट होगा, ठीके, my name is Ami, ठीके, अमी सुथार, यह आप लिख सकते हो, ठीके, my mother's name is, मीना बेन सुथार, देखो, जो भी मैं लिख रहे हूँ, वो capital letter से लिख रहे हूँ, पता चल रहा है ना, my father's name is, मुकुंद बाई, सुथार, ओके, I live in, अपने सीटी का नाम लिखना है, वडोद्रा, आप अपने इसाफ से कोई भी लिख सकते हो, मैं गोत्री में रहती हूँ, मैं गोर्वा में रहती हूँ, मैं निजामपुरा में रहती हूँ, फिर वडोद्रा में रहती हूँ, या कुछ भी लिख सकते हो, ठीके, The name of my school is, यहाँ पे आपने, अपनी स्कूल का नाम लिखना है, मैं यहाँ पे लिख रहे हूँ, स्कूल का नाम, ठीके, Benjamin World School, The name of my class teacher is, फिर यहाँ पे आपको अपनी class teacher का नाम लिखना है, ठीके, मैं लिख रहे हूँ, हेटल, स्रीवेदी, यह हो गया हमारा class teacher का नाम, ओके, आपको अपने इसाब से सब कुछ लिखना है, मैंने अपना लिखा है, आपको अपने answers फिल करने हैं, ओके,